असलाम लेकूम वेलकम टू लाइवली कोकिंग आज हम बनाएंगे फ्राइट मतन चॉप्स बहुत ही सिंपल रेसिपी है और जटपड बनने वाली रेसिपी है जैसे के दुलाजा आ रही है और इसके मुनास्पत से मैंने आज ये रेसिपी बनाई है बहुत ही कम टाइम में ब मॉटन चॉप्स हमारे त्यार होंगे इसके लिए हम मॉटन चॉप्स लेंगे यहां पे तकरीबन 1kg मैं मॉटन चॉप्स ले रही हूँ है इसके उपर हम 2ेवल स्पून भरके सफ़ेज सिर्कार डालेंगे अद्रक और लहसन का पेस्ट हम इसके उपर डालेंगे 1 टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर हम डालेंगे 1 टी स्पून नमक अहजबे जाएका मैं यहाँ पे 2 टी स्पून इसमें नमक आट कर रही हूँ सोर्ख मिर्च का पाउडर मैं 1 टी स्पून एड़ कर रही हूँ अगर आपको ज्यादा पसंद हो तो आप ज्यादा भी एड़ कर सकती है अब हम इसे अच्छे से इसके उपर रब करेंगे और रब कर लेने के बाद हम इसको प्रशर कुकर में डालेंगे प्रशर कुकर में डालने के बाद हम इसके साथ थोड़ा सा पानी डालेंगे तकरीबन आधा किलास या फिर एक ग्लास के करीब आप पानी डालने डिपेंड्स ओन यूर मीट क्या आपका मीट कितनी जल्दी गलेगा अब हम इसे प्रशर कुक करेंगे दस मिनट के लिए दस मिनट में जो मेरे पास मटन चॉपस है वो अच्छे से गल गए थे यह आप देख सकती हैं कि इसका पानी भी खुश्क हो रहा है और ये अच्छे से गल गए है इसका पानी अच्छे से खुश्क होना चाहिए और खुश्क कर लेने के बाग हम इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे अब हम एक बॉल लेंगे और इसमें 1 टेबल स्पून दही एड़ करेंगे एक दध अंडा हम लेंगे वो हम इसमें एड़ करेंगे कॉन फ्लोर हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून भुना और कुटा हुआ जीरा हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून अगर आप चाहें तो आप इसमें कुटा हुआ धनिया भी यूज़ कर सकती हैं ताबुद धन्या उता है तो उसे आप कूट कर वन टीज स्पून आप भी ऐड़ कर सकती है। कसूरी मेथी हम इसमें आइड़ करेंगे हाफ टीज स्पून, सफएद सिर्का हम इसमें फिर से थोड़ा सा आइड़ करेंगे टू टीज स्पून, सुर्फ म्र्च का पाउडर हम इसमें एड़ करेंगे 1 टी स्पून और अब इस मसाले को हम अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद हम चॉप्स को इसमें कोट करेंगे मैं एक एक कर रही हूँ आपको दिखाने के लिए और अगर आप इसको एक साथ ही इसके उपर डालने तो कोई मसला नहीं आप सारे चॉप्स उठाकर इसी तरह बॉल में डालकर इसके उपर सारी कोटिंग लगा लें लेकिन मैं एके कर रही हूँ ताकि मैं आपको क्लियर ली दिखा सकूँ इस तरह करके हम सारे चॉप्स के उपर ये कोटिंग वाला मसाला लगा लेंगे और इसके बाद हम इसे फ्राइ करेंगे अगर अब चाहें तो आप इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हैं लेकिन डीप फ्राइ करने से ये इतनी जूसी नहीं रहते हैं क्रिस्पी बन जाते हैं तो इसलिए मैं इसे शेलो फ्राइ करूंगे फ्राइंक पैन में फ्राइंक पैन में हम इसे डालेंगे इस तरह करके और शेलो फ्राइ करेंगे गरम उईल में अच्छी तरह से दोनों तरफ कलर आने तक हम इसे पकाएंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए ये बाहर से क्रिस्पी होंगे और अंदर से जूसी होंगे आप इसे मीडियम हीट पर पकाएए बहुत ज्यादा तेज आंच इसकी ना हो इस तरह करके हम इसकी साइड टॉन करेंगे एक साइड से ये ब्राउन हो जाए तो हम इसकी साइड टॉन करेंगे दूसरी साइड से हम इसे पकाएंगे और दोनों साइड से अच्छी से कलर आने के बाद हम इसे डिश आउट करेंगे यह आप देख सकती हैं कि इसके अच्छे से कलर आ गया है अब हम इसे डिश आउट करेंगे और यह हमारे मटन चॉप्स त्यार है इसके ओपर थोड़ा सा हम चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे लेकिन यह टोटली ऑप्शनल हैं अगर आप नहीं स्प्रिंकल करना चाहते हैं तो आप इसे वॉइट करें लेमन वेज़स के साथ हम इसे सर्फ करेंगे बहुत ही सिंपल और मेरी रेसिपी है जो कि इद वाले दिन आप चटपट बना सकते हैं उमीद है आपको मेरी रेसिपी जरूर पसंद आएगी अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफेज